हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। सो, बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम पढ़ेंगे classification of fungi. ठीक है, हम पढ़ेंगे फंजाई के क्लासिफिकेशन के बारे में। वैसे तो बहुत से साइंटिस्ट ने अपना अपना क्लासिफिकेशन दिया हुआ है, बट हम जो क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे जो किसके द्वारा दिया गया है, ainsworth ने जो क्लासिफिकेशन दी है। ठीक है, classification proposed by Ainsworth. Generally हम इसी क्लासिफिकेशन को फॉलो करते हैं। ठीक है, This system of classification of fungi was proposed by G.C. Ainsworth in 1966, 71 and 73. Okay, he included all fungi in the kingdom Mycota. Ainsworth ने क्या किया था, जो जितनी भी फंगस है उसको किसमें इंक्लूड कर दिया था, Kingdom Mycota. Mycota का मतलब ही क्या है, फंगल Kingdom. ठीक है, फंगल वर्ड। फिर जो इन्होंने फिर क्या किया था, पहले पूरी फंगस को किसमें इंक्लूड कर दिया था, Kingdom Mycota में। फिर उसके बाद उन्होंने क्या बनाए थे, डिविजन्स बनाए थे, then सब डिविजन्स बनाए थे। ओके, फिर उन्होंने पहला डिवीज़न बनाया Myxomycota का। फर्स्ट डिवीज़न उन्होंने किसका बनाया, Myxomycota का, जिसमें उन्होंने सारे slime molds को रखा। ठीक है, सबसे लोअर फंजाई slime molds को रखा। फिर उन्होंने slime molds को डिवाइड किया। पहला डिवीज़न उन्होंने जो slime molds का में डिवाइड किया वो था Acrasiomycetes. ठीक है, Acrasiomycetes जिसमें था, जिसमें इंक्लूडेड थे cellular slime molds. Okay, दूसरा उन्होंने जो Sub-division बनाया था वो था Hydromyxomycetes. ठीक है, थर्ड जो था myxomycetes. ठीक है, myxomycetes बहुत इंपॉर्टेंट है। myxomycetes में जो था ट्रू प्लाज्मोडियम स्टेज हमें देखने को मिलती है, फ्री लिविंग होते हैं ये और सेप्रोफिटिक होते हैं। ठीक है, myxomycetes में हमें देखने को मिलेगा स्टीमोनाइटिस और फाइजेरम की लाइफ साइकिल हम पढ़ेंगे, फाइजेरम और स्टीमोनाइटिस। ओके, वो हमें myxomycetes में देखने को मिलते हैं। फिर हमें जो फोर्थ उन्होंने बनाया था डिवीज़न, Sub-division, वो था Plasmodiophoromycetes. ठीक है, इसमें क्या होता है, जो प्लाज्मोडियम होता है वो क्या होता है, पैरासिटिक होता है। ठीक है, जो Myxomycota जो उन्होंने डिवीज़न बनाया था, डिवीज़न Myxomycota जो बनाया ainsworth ने, उसमें क्या होता है कि जितनी जितने भी slime molds होते हैं, slime molds मतलब स्लाइम, स्लाइम की तरह, यानी कि उनका जो बॉडी होती है वो क्या होती है, फ्री प्लाज्मोडियल लाइक बॉडी होती है। सारे फंगस उन्होंने इसमें डाल दिए जिनकी बॉडी क्या होती है, प्लाज्मोडियल टाइप की बॉडी होती है, वो सारे फंगस इसमें इंक्लूड कर दिए। ओके, नेक्स्ट जो डिवीज़न बनाया यानी कि Division2, जो सेकंड डिवीज़न बनाया उन्होंने वो क्या बनाया, eumycota. eumycota में उन्होंने सारी ट्रू फंगस डाल दी। ओके, सबसे पहले उन्होंने क्या बनाया, एक Kingdom बनाया Mycota, उसको दो डिवीज़न में डिवाइड कर दिया। Division1 में सारे कौन से रख दिए, myxomycetes यानी कि सारे slime molds, और Division2 में डाल दिए सारे eumycota यानी कि ट्रू फंगस। फिर Division2 में भी उन्होंने इनको Sub-division में, में डिवाइड किया। पहला Sub-division था Mastigomycotina. फर्स्ट डिवीजन जो था वो क्या था, Mastigomycotina. Mastigomycotina में भी हमारी क्या थी, तीन classes थी। पहली थी Chytridiomycetes, इसमें क्या था, जनरली यूनिसेलुलर Fungi उन्होंने इन्वॉल्व की और जिनमें क्या बनता था, जू स्पोर्स बनते थे। और जू स्पोर्स कैसे थे, सिंगल थे, ओनली वन हमें उसमें क्या दिखता देखने को मिलता था, फ्लैजिलम जो देखने को मिलता था जू स्पोर में वो सिंगल होता था, ठीक है। और सिंगल क्या होता है, विपलेस टाइप का फ्लैजिलम, विपलेस और टिंसल फ्लैजिलम मैंने पहले वीडियो में बता रखा है आप लोगों को। ओके, सेकंड उन्होंने जो Sub-division बनाया वो कैसा था, Hypochytridiomycetes. उसमें भी क्या थी, जनरली उन्होंने यूनिसेलुलर Fungi को इंक्लूड किया, बट जो जू स्पोर्स होते थे, जो जू स्पोर्स में फ्लैजिलम होता था वो किस टाइप का होता था, टिंसल टाइप का फ्लैजिलम होता था। कि Chytridiomycetes को उन्होंने किस बेसिस पे अलग कर दिया, विपलेस फ्लैजिलम के बेसिस पे अलग कर दिया। Hypochytridiomycetes को उन्होंने किसके बेसिस पे अलग कर दिया, टिंसल फ्लैजिलम के बेसिस पे उन्होंने क्या कर दिया, अलग कर दिया। जो थर्ड क्लास उन्होंने बनाई वो थी Oomycetes. ओके, जो थर्ड क्लास क्या थी वो क्या थी, Oomycetes थी। इसमें क्या था, जनरली क्या था, माइसीलियम प्रेजेंट था। ये दो तो क्या थे हमारे यूनिसेलुलर फंगस थे। ओके, यहाँ पे क्या हो गया, माइसीलियल क्या हो गया अब इनमें प्रेजेंट होने लग गया। और जू स्पोर्स कैसे होने लग आ, रखे थे, कैसे थे यहाँ पे, बाइफ्लैजिलेट जू स्पोर्स थे, ठीक है। विपलेस और टिंसल दोनों टाइप के यहाँ पे फ्लैजिला क्या थे, प्रेजेंट थे। नाउ जो सेकंड Sub-division बनाया था, पहला Sub-division eumycota का क्या था, Mastigomycotina, और दूसरा Sub-division क्या था, Zygomycotina, ठीक है। Zygomycotina को भी इन्होंने कितने classes में डिवाइड किया था, Zygomycetes में डिवाइड किया था। Zygomycetes में क्या था, जो माइसीलियम था वो क्या था, हो, होस्ट की जो सेल होती है उसमें इमर्ज्ड हो जाता है। जब भी फंगस इन्फेक्शन करेगी होस्ट में तो उस टाइम पे क्या होता था, माइसीलियम जो होता था वो होस्ट की जो टिश्यू है वहाँ पे क्या होता था, इमर्ज हो जाता था। और ये जनरली कैसे होते थे, सेप्रोफिटिक, पैरासिटिक और प्रिडेशियस। ओके, इनमें कौन से फंगस इंक्लूड थी, सेप्रोफिटिक, प्रिडेशियस और पैरासिटिक फंगस इंक्लूडेड थी। फिर जो सेकंड Sub-division बनाया था वो था Trichomycetes का। Trichomycetes में क्या था, mycelium not emerged in host tissue. जो माइसीलियम था वो होस्ट के टिश्यू में इमर्ज्ड नहीं होता था। और ये क्या होते थे Trichomycetes, often parasitic on arthropods. जो आर्थ्रोपोड्स होते हैं, ठीक है, जो इंसेक्ट्स वाले, जो जिनकी वो इंसेक्ट्स जिनकी बॉडी क्या होती है, सेगमेंटेड होती है, नॉट इंसेक्ट्स, हाँ इंसेक्ट्स भी आ सकता है उसमें, सेगमेंटेड बॉडी वाले जो भी होते हैं उनको हम आर्थ्रोपोड्स बोलते हैं। तो उनकी बॉडी में क्या होते थे, पैरासिटिक होते थे। ओके, अब क्या है, Sub-division क्या है, थर्ड थर्ड Sub-division जो था उन, उन्होंने डिवाइड किया था वो था Ascomycotina, ठीक है। पहला डिवीजन क्या था, फर्स्ट जो डिवीजन था उनका वो क्या था, Mastigomycotina था, देन क्या था, Zygomycotina था, ठीक है। और जो थर्ड डिवीजन था वो क्या था उनका, Ascomycotina. ओके, उन्होंने Ascomycotina में भी फिर क्या बनाई, classes बनाई। ओके, Ascomycotina में जो classes बनाई वो थी हेमी एस्कोमाइसीट्स, ठीक है, लोक्यूलो एस्कोमाइसीट्स, Plectomycetes, लेब्यूलो Laboulbeniomycetes, Pyrenomycetes, Discomycetes. ठीक, ये जो इनमें क्या है, एस्काई, Ascomycotina में जो बनते थे क्या बनते थे, एस्कस बनते थे। स्पोर्स क्या होते थे, एस्कोस्पोर्स बनते थे। और वो क्या किसके अंदर बनते थे, एक एस्काई के अंदर। एक अभी मैं आगे आपको बताऊंगी, एस्कस बन, एस्कस के अंदर स्पोर्स बनते थे, इसीलिए उसको किसमें डिवाइड कर दिया, Ascomycotina में डिवाइड कर दिया। अब फिर जो फर्दर classes बनाई गई वो किस बेसिस पे बनाई गई कि जो उनकी एस्काई है जिनके अंदर स्पोर्स बन रहे हैं वो कैसे है, वो यूनिट्यूनिकेट है, बाईट्यूनिकेट है, ठीक है। और फ्रूटिंग बॉडी किस में, कैसे, किसके अंदर बन रहे हैं, पेरिथीशियम है पूरी फ्रूटिंग बॉडी या एपोथीशियम है। ओके, इनके केस, इन सब चीज़ों को देखते हुए इस, ये जो Ascomycotina जो हमारा सब डिवीज़न है उसको फर्दर classes में डिवाइड किया गया। ये है फर्दर उसकी classes है, इसको ज़्यादा आपको वो कुछ नहीं करना है, बस आप लोग एग्ज़ाम में जो लिखने के लिए थोड़ा बहुत आता है उस हिसाब से इतना थोड़ा थोड़े कुछ कुछ पॉइंट्स आप लोग नोट कर सकते हैं। ओके, जो फोर्थ सब डिवीज़न था वो था हमारा Basidiomycotina का। किसका था, Basidiomycotina का। इसको भी फिर थ्री classes में डिवाइड किया। Basidiomycotina को भी किस में डिवाइड किया, थ्री classes में डिवाइड किया गया। Basidiomycotina में क्या बनते थे, बेसिडियोस्पोर्स बनते थे। ठीक है, बेसिडियोस्पोर्स किस में बनते थे, बेसिडियोकार्प में बनते थे। अब फिर फर्दर इनको classes में डिवाइड किया गया कि जो बेसिडिया है वो कैसे हैं, ठीक है, बेसिडिया कैसे अरेंज्ड हैं, इनकी फ्रूटिंग बॉडी कैसी है, उस बेसिस पे इनको क्या किया गया, तीन classes में डिवाइड कर दिया गया, टीलोमाइसीट्स, हाइमेनोमाइसीट्स और गैस्ट्रोमाइसीट्स। ओके, फिर नेक्स्ट सब डिवीजन जो था डिट्रोमाइसीट्स का था, जिनको हम Fungi इम्परफेक्टी भी बोलते हैं। ये मैंने बताया था Fungi इम्परफेक्टी इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये डिट्रोमाइसीट्स के केस में क्या होता है, सेक्सुअल साइकिल जो होती है वो क्या होती है, कंप्लीटली एब्सेंट होती है। ठीक है, इनको following classes में बांटा गया, ब्लास्टोमाइसीट्स। ठीक है, ब्लास्टोमाइसीट्स में ट्रू माइसीलियम कंप्लीटली एब्सेंट होता है। ओके, हाइपोमाइसीट्स, हाइपोमाइसीट्स में भी क्या होता है, माइसीलियम होता है बट वो क्या होगा, स्टराइल होगा। एसेक्सुअल स्पोर्स बनेंगे। अब ये क्या होगा, अब यहाँ पे लाइफ साइकिल एब्सेंट है, कम सॉरी सेक्सुअल साइकिल एब्सेंट है कंप्लीटली, तो यहाँ पे क्या होगा, रिप्रोडक्शन डिट्रोमाइसीट्स के केस में कैसे होगा, एसेक्सुअल प्रोसेस के थ्रू होगा। ओके, तो कैसे एस कौन कौन से एसेक्सुअल स्पोर्स बनते हैं, तो उन बेसिस पे इनको अलग कर दिया गया। और जो थर्ड हमारी क्लास थी वो थी सीलियोमाइसीट्स। ठीक है, इसमें माइसीलियल माइसीलियम प्रेजेंट था, माइसीलियल बोलते थे इसको, और इनमें जो स्पोर्स बनते थे पिक्नीडियम और एसर्विलियम में स्पोर्स बनते थे। ठीक है, ये था हमारा ainsworth का classification. देखो बच्चों, अगर हम इसका डिवीज़न देखें ainsworth का, तो उन्होंने क्या किया था, माइक जो फंगस थी पूरी फंगस को किसमें इन्वॉल्व कर दिया था, Kingdom Mycota में इन्वॉल्व कर दिया था। ठीक है, ये क्या था, पूरा Kingdom Mycota. फिर किंगडम Mycota को उन्होंने दो डिवीज़न में डिवाइड कर दिया था। पहला डिवीज़न था Myxomycota का, जो फर्स्ट डिवीज़न था वो क्या था, Myxomycota का, और जो सेकंड डिवीज़न था वो किसका था, eumycota का। ओके, eumycota में उन्होंने सारी ट्रू फंगस को इन्वॉल्व कर दिया था, जितनी भी ट्रू फंगस होती हैं उनको उनमें इसमें इन्वॉल्व कर दिया था। और जो फॉल्स फंगस होती है यानी कि जो स्लाइमी slime molds होते हैं, प्लाज्मोडियम टाइप की जिनकी बॉडी होती है, उनको उन्होंने Myxomycota में इन्वॉल्व किया था। ठीक है, Myxomycota में उन्होंने जो classes बनाई थी वो थी Acrasiomycetes, Hydromycetes, Myxomycetes and Plasmodiophoromycetes. ये क्या बनाई थी उन्होंने, डिफरेंट classes बनाई थी, एक्रेसियोमाइसीट, हाइड्रोमाइसीट्स, मिक्सोमाइसीट और प्लाज्मोडियोफोरोमाइसीट्स। ठीक है, बट eumycota के केस में क्या था, डिवीजन के बाद भी सब डिविजन्स थे और फिर उसके बाद क्या थी, classes थी। ठीक है, वो देखते हैं हम। देखो स्टूडेंट्स, जो eumycota है जिसको ट्रू फंगस की कैटेगरी में रखा गया था, सेकंड जो डिवीज़न है उसके फर्दर सब डिविजन्स हैं, वो है Mastigomycotina, Zygomycotina और Ascomycotina. फिर उनकी ये सब क्या हैं, फर्दर classes हैं, Chytridiomycetes, Hypochytridiomycetes, Oomycetes. ठीक है, यह मिक्स Mastigomycotina की classes हैं, जाइगोमाइटो Zygomycotina की क्लास है Zygomycetes, Trichomycetes. ओके, माइसीट्स जहाँ पे आ रहा है तो समझ जाना कि वो क्या है, क्लास के बारे में बात हो रही है। ओके, माइसीट्स वर्ड जहाँ पे आएगा मतलब कि वहाँ पे किसके बारे में बात हो रही है, क्लास के बारे में बात हो रही है। ठीक है, आप इसको नोट कर लीजिए। Ascomycotina में फर्दर इतनी टाइप की classes हैं। ओके, जो फोर्थ सब फोर्थ Sub-division है हमारा वो है Basidiomycotina का। ठीक है, उसमें टीलोमाइसीट्स, हाइमेनोमाइसीट्स और गैस्ट्रोमाइसीट्स क्लास इंक्लूडेड है। और फिफ्थ जो डिवीज़न है ड्यूट्रोमाइसीट्स का, जिसको हम Fungi इम्परफेक्टाई भी बोलते हैं, उसमें ब्लास्टोमाइसीट्स, हाइपोमाइसीट्स और सीलोमाइसीट्स इंक्लूडेड है। ओके, I hope आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। Okay, till then take care, bye bye.